Hello everyone, myself Sakshi from Ascending Study Academy. आज हम लोग पढ़ने वाले हैं new topic that is menstrual cycle और इसका events. Mensuration क्या होता है, mensuration cycle किसको बोलते हैं और कौन कौन सा events होता है वो हम लोग देखेंगे। आइए देखते हैं कि mensuration cycle क्या होता है, menstrual cycle. ठीक है, it is the process of shedding of uterine lining of a regular monthly basis in a women. एक वुमेन में एक मंथली बेस, बेसिस पे एक शेडिंग होता है जिसमें कि क्या होता है, यूट्रिन वॉल ब्रेक डाउन होता है। ठीक है, अब अपने ब्लड वेसल्स के साथ वजाइना के थ्रू रिलीज़ होता है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, Mensuration बोलते हैं। आजकल उसको हम लोग पीरियड्स के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, आइए देखते हैं। It is result, ये mensuration cycle क्या होता है, result due to break down of endometrium lining of uterus. Uterus का जो इन यूटरस में बेसिकली तीन लेयर होते हैं, लेकिन उसका जो इंडोमेट्रियम लाइनिंग होता है यूटरस का, वो ब्रेक डाउन हो जाता है। ठीक है, और अपने ब्लड वेसल्स के साथ टूट के लिक्विड के फॉर्म में या ब्लड के फॉर्म में बाहर आता है। ठीक है, that comes out through vagina. इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, Mensuration बोलते हैं। और यही जो साइकिल मंथली रिपीट होता है Mensuration का, उसको हम लोग mensuration cycle बोलते हैं। ठीक है, लेकिन ये याद रखने वाली बात है कि Mensuration तभी होता है जब हमारा जो एग है फर्टिलाइज्ड नहीं हुआ हो। ठीक है, तो जो एग कब फर्टिलाइज होता है फीमेल के बॉडी में, जब एग को स्पर्म मिलता है, उसके बाद जाइगोट बना देता है, तो क्या हो जाता है, एग फर्टिलाइज्ड हो जाता है। लेकिन Mensuration कब आता है, जब एग हमारा फर्टिलाइज्ड ना हुआ हो। ठीक है, ये रिमेंबर करने वाली बात है। और ये Mensuration जो ब्लड फ्लो होता है कितने दिन तक, it last for three to five days. इसका जो ड्यूरेशन है तीन से पाँच दिन तक होता है। ठीक है, एक बार फिर से देख लेते हैं mensuration cycle क्या होता है। ये एक मंथली बेसिस पे वुमेन पे शेडिंग होता है। ठीक है, क्या होता है इसमें कि break down of endometrium wall, ठीक है, with its blood vessels in the form of liquid, ठीक है, which come out through vagina. इसको हम लोग क्या बोलते हैं, Mensuration बोलते हैं। और Mensuration कब होता है, जब हमारा एग, एग को हम लोग क्या बोलते हैं, ओवम, कहाँ से रिलीज़ होता है, ओवरी से होता है। मैं आगे बताऊंगी सब। ठीक है, जब हमारा एग फर्टिलाइज्ड नहीं हुआ होता है तभी हमारा Mensuration का प्रोसेस होता है। अगर Mensuration किसी वुमेन में नहीं हो रहा है, स्टॉप हो गया है, तो या तो कभी स्ट्रेस की वजह से हो सकता है, या अगर वो प्रेग्नेंट है तब हो सकता है। ठीक है, तो मिसिंग Mensuration इंडिकेटर होता है प्रेगनेंसी का। आइए देखते हैं, देखिए इस फिगर में इस फिगर में देखिए ये क्या है, फीमेल ओवरी का ये है, ठीक है। ये दो ओवरी प्रेजेंट होते हैं। ये देखिए यूट्रीन वॉल है, तीन वॉल है, इंडोमेट्रियम, मायोमेट्रियम और पेरीमेट्रियम। इंडोमेट्रियम वॉल क्या है, जो ये अंदर फोल्डिंग वाला है वो इंडोमेट्रियम वॉल है। मायोमेट्रियम जो है वो बीच में है और पेरीमेट्रियम जो सबसे बाहरी लेयर है उसका, ठीक है, यूट्रस का। ये देखिए ये यूट्रिन कैविटी है, इसको वुम्ब भी बोलते हैं। यहीं पे क्या होता है, एक फर्टिलाइज्ड होके ग्रो अप होता है, फीटस बनाता है। ये क्या है, दो यहाँ पे फैलोपियन ट्यूब प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। फैलोपियन ट्यूब का क्या काम रहता है, ये ओवरीज को यूट्रस से कनेक्ट करता है, ठीक है। देखिए फैलोपियन ट्यूब के थ्री पार्ट्स होते हैं, इस्थमस, एम्पुला और इन्फंडिबुलम। और जब भी फर्टिलाइजेशन होता है तो एम्पुला और इस्थमिक जंक्शन पे ही हमारा जो एग होता है स्पर्म से फर्टिलाइज होता है, ठीक है। तो site of fertilization fallopian tube में क्या है, एम्पुला इस्थमिक जंक्शन पे हमारा फर्टिलाइजेशन होता है, ठीक है। ये देखिए ये वजाइना है, ये सर्विक्स है, ये यूट्रिन फंडस है, ये यूट्रिन कैविटी, इसको भी हम लोग क्या बोलते हैं, वुम्ब बोलते हैं। और ये देखिए ये जो फिम्ब्री है इसको हम लोग फिंगर लाइक स्ट्रक्चर बोलते हैं। जैसे ही यहाँ से एक रिलीज होता है, जैसे ही एक यहाँ से रिलीज होता है तो इसको फिम्ब्री जो है फिंगर लाइक स्ट्रक्चर है वो क्या करता है, एग को कैप्चर कर लेता है, ठीक है। स्पर्म की तरह ओवरी जो हमारा एग रिलीज होता है वो मोटाइल नहीं होता है, इसलिए इसके लिए यहाँ पे फिम्ब्री होता है। जब भी हमारा एग रिलीज होता है तो फिम्ब्री के थ्रू कैप्चर हो जाता है, ठीक है। फिर यहाँ से आते आते, फिर यहाँ से आते आते यहाँ एग पहुँचता है धीरे धीरे, फिर स्पर्म यहाँ से कैरी करते करते, कैरी होते होते फिर यहाँ पे साइड पे इनका फर्टिलाइजेशन हो जाता है। फर्टिलाइजेशन जब भी होता है जब साइमल्टेनियसली एग और स्पर्म साथ में फ्यूज़ हों, ठीक है। ये नहीं कि एग अगर आज रिलीज़ हुआ, अगर स्पर्म दस दिन बाद, तो ऐसा फर्टिलाइजेशन नहीं होता है, ठीक है। तो साइमल्टेनियसली एग और स्पर्म का साथ में फ्यूज़ होना ज़रूरी है। ये फिगर आप लोगों को समझ में आ गया। आइए देखते हैं व्हेन एग विल फर्टिलाइज्ड. हमारा एग कब फर्टिलाइज होता है? जब हमारा एग स्पर्म के साथ मिलता है तब जाके हमारा एग फर्टिलाइज्ड हो जाता है और क्या बनाता है, जाइगोट, ठीक है। तो Mensuration कब होगा? जब हमारा एग फर्टिलाइज्ड नहीं होगा। अगर फर्टिलाइज्ड एग हो गया तो वो क्या लीड करेगा, प्रेगनेंसी को लीड करेगा। आइए देखते हैं कि अगर Mensuration फ्लो होगा तो हमारे बॉडी में कैसी साइकिल चलेगी, या प्रेगनेंसी होगा तो फिर कौन सी साइकिल चलेगी।
देखिए हमारी बॉडी में दो स्टेज आते हैं, मीनार्क और मीनोपॉज। मीनार्क क्या होता है? मीन यहाँ एम ई जो है वो Mensuration को शो करता है, ठीक है। तो मीनार्क मीन्स क्या होता है? ऐसा जब भी किसी फीमेल के बॉडी में फर्स्ट Mensuration स्टार्ट होता है at the age of puberty, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? मीनार्क, ठीक है। जब भी पहला Mensuration या पीरियड, जब भी पहला फ्लो होता है किसी at the age of puberty किसी भी गर्ल्स में, तो उस स्टेज को या उसको हम लोग क्या बोलेंगे? मीनार्क बोलेंगे, ठीक है। Mensuration का आना मीन्स मीनार्क। और मीनोपॉज क्या होता है? पॉज मीन्स रुकना, मीनो मीन्स Mensuration. तो ऐसा स्टेज जब किसी फीमेल के बॉडी में Mensuration स्टॉप हो जाए उसको हम लोग क्या बोलते हैं? मीनोपॉज। ये बेसिकली अराउंड फिफ्टी ईयर्स के थ्रू वुमेंस में होता है। देखिए जब हमारा प्यूबर्टी कब स्टार्ट होता है? At the age of twelve to fourteen years हमारा प्यूबर्टी स्टार्ट हो जाता है फीमेल के बॉडी में, तो उस प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं? मीनार्क। फिर ओव्यूलेशन क्या होता है? Process of release of ova from the ovaries. Ovaries मैंने बताया दो ओवरीज प्रेजेंट होता है फीमेल के बॉडी में, वहीं से क्या होता है? ओवा। ओवा को हम लोग एग भी बोलते हैं इन नॉर्मल लैंग्वेज, ठीक है। तो जब ओवरी से ओवा का रिलीज होता है उस प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं? ओव्यूलेशन, ठीक है। मीनार्क प्यूबर्टी कब आती है? Twelve to fourteen years girls में आती है। और मीनोपाज मैंने बताया जब Mensuration स्टॉप हो जाता है कब? Forty to fifty five years में, ठीक है। देखिए events during menstrual cycle. Menstruation cycle में बेसिकली चार इवेंट होते हैं, ठीक है। मेंस्ट्रुअल फेज होता है जब पहला दिन हमारा Mensuration फ्लो होता है, ठीक है। फिर फॉलिकुलर फेज आता है at the day of seven of your cycle. जैसे एक मंथ में ट्वेंटी एट डेज़ होता है, इसी ट्वेंटी एट डेज़ में चारों साइकिल कम्प्लीटली चलता रहता है। जैसे ही हमारा पीरियड स्टार्ट हो जाता है वो Mensuration फेज़ हो जाता है, ठीक है। फिर जैसे ही हम लोग का सातवां दिन आता है मंथ में, वो स्टेज फॉलिकुलर फेज़ होता है, ठीक है। फिर चौदहवें दिन क्या होता है? ओव्यूलेटरी फेज़। इसी फेज़ में ही क्या होता है? हमारा एग रिलीज होता है, ठीक है। फिर day of twenty one of your cycle, इक्कीसवें दिन में क्या स्टार्ट हो जाता है? ल्यूटियल फेज़। आइए डीपली भी देखते हैं कि ये चारों फेज़ क्या होते हैं। Menstruation फेज में, फेज़ में क्या होता है कि इंडोमेट्रियम लाइन ब्रेक हो जाता है, यूट्रिन का Mensuration फ्लो स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। फिर उसके बाद हमारा आता है फॉलिकुलर फेज़। फॉलिकुलर फेज़ में क्या होता है? धीरे धीरे एग अब ग्राफियन फॉलिकल्स बनने लगते हैं, धीरे धीरे हमारा एग डेवलप होने लगता है। फिर ओव्यूलेटरी फेज़ में क्या आता है? जो हमारा इंडोमेट्रियम वॉल होता है बहुत ज़्यादा थिक हो जाता है, बहुत ज़्यादा ग्राफियन फॉलिकल्स बन जाते हैं, जिससे वजह से ग्राफियन फॉलिकल रप्चर हो जाता है और हमारा एग रिलीज़ हो जाता है। फिर उसके बाद सॉरी इसमें ओव्यूलेटरी फेज़ में जो होता है एल एच और एफ एस एच का इतना वो हो जाता है कि ग्राफियन फॉलिकल्स और ज़्यादा बनने लगते हैं। फिर उसके बाद क्या होता है? ल्यूटियल फेज़ में हमारा एग क्या हो जाता है? रिलीज़ हो जाता है, ठीक है।
तो आइए देखते हैं ये चारों फेज़ हम लोग डीपली में कि मेंस्ट्रुअल फेज़ क्या होता है। कि when menstruation flows occur and it last for three to five days, जैसे ही हमारा Mensuration फ्लो होता है उसी फेज़ को हम लोग Mensuration फेज़ बोलते हैं और ये basically three to five days रहता है। ये कब होता है? Result due to break down of endometrium lining of uterus. हमारा जो यूट्रस का है, देखिए जो हमारा यूट्रस का जो ये इंडोमेट्रियम लाइनिंग है वो क्या हो जाता है? ब्रेक डाउन हो जाता है, ठीक है, किसके साथ? अपने ब्लड वेसल्स के साथ। और फिर क्या है, ब्लड के थ्रू, ब्लड के रूप में वजाइना के थ्रू बाहर आ जाता है। उसके बाद फिर नेक्स्ट क्या आता है? फॉलिकुलर फेज। फॉलिकुलर फेज में देखिए क्या होता है, during this phase primary follicles in the ovary grows to become a fully mature Graafian follicles. जो हमारा एग होता है उसके किनारे किनारे धीरे धीरे लेयर आने लगते हैं और ग्राफियन फॉलिकल्स जो धीरे धीरे मैच्योर होने लगता है। और फिर उसके साथ साथ जो हमारा इंडोमेट्रियम वॉल यूटरस का है वो भी क्या बनने लगता है, ठीक है, क्योंकि इसके पहले Mensuration फेज था तो उसमें क्या हो गया था, हमारा इंडोमेट्रियम वॉल तो ब्रेक हो गया था, लेकिन फॉलिकुलर फेज में क्या होता है कि ग्राफियन फॉलिकल्स तो बढ़ने ही लगते हैं, साथ साथ फिर हमारा इंडोमेट्रियम वॉल का प्रोलिफरेशन हो जाता है, ठीक है, फिर ये भी धीरे धीरे बनना स्टार्ट हो जाते हैं फॉलिकुलर फेज में। इस फेज में क्या होता है, the secretion of L H and F S H, ये दो हार्मोन्स होते हैं, ठीक है, क्या होता है, ये इंक्रीज होने लगता है ग्रेजुअली फॉलिकुलर फेज में, और उसके साथ साथ एस्ट्रोजन का भी जो अमाउंट है वो भी बहुत ज़्यादा सिक्रीट होने लगता है, हाई होने लगता है। तो इस फेज़ में एल एच, एफ एस एच और एस्ट्रोजन का हार्मोन्स का लेवल बहुत हाई पीक पे हो जाता है, ठीक है, क्योंकि ग्रोइंग फॉलिकल्स के थ्रू। फिर आता है ovulatory phase. Ovulatory phase means basically जब हमारा ओवम रिलीज होता है, ठीक है, इसमें क्या होता है, रैपिड सिक्रीशन ऑफ एल एच, इसमें भी इसके पीछे वाले में L H, F S H, estrogen बहुत ज़्यादा रिलीज़ हो रहा था, लेकिन ओव्यूलेटरी में और ज़्यादा एल एच रिलीज़ होने लगता है, ठीक है, जिसकी वजह से इसका जो मिड साइकिल में होता है एल एच का लेवल बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है। उस लेवल को हम लोग क्या बोलते हैं, एल एच सर्ज, ठीक है। वो क्या करता है, जैसे ही एल एच का हाई लेवल हो जाता है तो वो जो क्या करता है, ग्राफियन फॉलिकल्स जो एक एक साइड साइड में बने रहते हैं वो ब्रेक डाउन हो जाते हैं, ठीक है, वो धीरे धीरे ब्रेक डाउन होने लगते हैं। और फिर जब ब्रेक डाउन होते हैं तो हमारा क्या होता है, एक रिलीज़ हो जाता है बाहर, और इसी प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, ओव्यूलेशन। फिर ओव्यूलेशन के बाद देखिए जब हमारा एग रिलीज़ हो गया तो तुरंत स्पर्म या नहीं पता चलता है कि ये हमारा Mensuration में जाएगा या प्रेगनेंसी में जाएगा, उसके लिए भी एक फेज़ आता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, ल्यूटियल फेज़। ये क्या होता है कि जो remaining part of Graafian follicles transform as a corpus luteum. थोड़ा सा ही इसमें ग्राफियन फॉलिकल्स ब्रेक हुआ था, लेकिन इसमें जो रिमेनिंग पार्ट है ग्राफियन फॉलिकल्स वो कैसे बन जाते हैं, ऐसे star shape like structure corpus luteum structure बना लेते हैं, जो कि प्रेगनेंसी के लिए बहुत ज़रूरी है, ठीक है, क्योंकि इसी के अंदर सारे events होते रहते हैं, ठीक है। कॉर्पस ल्यूटियम सिक्रीट, ये क्या करता है, लार्ज अमाउंट ऑफ प्रोजेस्टेरॉन, ये कॉर्पस ल्यूटियम ही क्या करता है, प्रोजेस्टेरॉन हार्मोन्स का बहुत ज़्यादा सिक्रीशन करता है, जो कि एसेंशियल होता है, essential for maintenance of the endometrium lining. जो हमारा इंडोमेट्रियम लाइनिंग है वो थिक रहेगा तभी जाके हमारा जो एग वहाँ फर्टिलाइज्ड होगा, धीरे धीरे बढ़ेगा, डेवलप होगा, फीटस में चेंज होगा। तो उसके लिए हमारा प्रोजेस्टेरॉन हार्मोन्स बहुत ज़रूरी है, ठीक है। अगर एक फर्टिलाइज्ड हो गया तब, जैसे ही हमारा एग है इसको अगर, इसको अगर यहाँ से स्पर्म मिल गया तो एग क्या हो गया हमारा, फर्टिलाइज्ड हो गया। तो जब हमारा एग फर्टिलाइज्ड हो जाएगा तो उसके बाद क्या बना लेगा, ग्राफियन फॉलिकल्स बना लेगा। जैसे ही ग्राफियन फॉलिकल्स बना उसके साथ साथ क्या होता है, प्रोजेस्टेरॉन हार्मोन्स का लेवल क्या होने लगता है, इंक्रीज होने लगता है, जिसकी वजह से क्या होता है, जिसकी वजह से जो हमारा इंडोमेट्रियम लाइनिंग जो थिक थीन था वो क्या होने लगता है, थोड़ा सा थिकनिंग होने लगती है, जिसकी वजह से यहीं पे आके इम्बेडेड होने लगता है, ठीक है। इम्प्लांटेशन के लिए और फर्टिलाइज्ड ओवम के लिए ये इवेंट होना बहुत ज़रूरी है। तो ये कब था, ये इतना प्रोसेस जब हमारा एक फर्टिलाइज्ड था, ठीक है। अगर in the absence of fertilization, अगर हमारा एक है जो फर्टिलाइज्ड नहीं हुआ, उसको स्पर्म मिला ही नहीं, तो फिर क्या होगा, ये कॉर्पस ल्यूटियम डीजनरेट, ये जो कॉर्पस ल्यूटियम बना था वो डीजनरेट हो जाएगा, ठीक है। वही ब्लड के थ्रू, ब्लड वेसल्स के साथ इंडोमेट्रियम लाइनिंग जो ठीक था फिर थीन होकर धीरे से वो ब्लड के साथ, ब्लड के रूप में वजाइना के थ्रू आउट हो जाएगा, ठीक है। Leading to menstruation making new cycle, वही क्या करता है, Mensuration बना देता है। देखिए देखिए अट्ठाईस दिन का है ये, ठीक है। इसमें क्या होता है, इंडोमेट्रियम साइकिल है, यहाँ से मेंसेस स्टार्ट हुआ धीरे धीरे, तो Mensuration फेज़ हो गया, फिर धीरे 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 ओव्यूलेशन फेज़ आया। इसमें क्या हुआ, ग्राफियन फॉलिकल्स बहुत ज़्यादा बढ़ने लगे बीच में, ठीक है। तो यहाँ पे धीरे से क्या हो गया, एक ओव्यूलेशन के थ्रू क्या होता है कि ग्राफियन फॉलिकल्स रप्चर हो जाता है और यहाँ से एक रिलीज़ हो जाता है। इस समय देखिए ओव्यूलेशन के थ्रू क्या एल एच ज़्यादा है, एफ एस एच ज़्यादा है। क्या होता है इस स्टेज में हमारा ओव्यूलेशन के स्टेज में एल एच हाई हो गया, एफ एस एच और एस्ट्रोजन हाई हो गया। लेकिन जैसे ही ल्यूटियल फेज़ आता है हमारा, इसमें सबसे ज़्यादा कौन सा हार्मोन्स रिलीज़ होता है, सबसे ज़्यादा प्रोजेस्टेरॉन का हार्मोन्स बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है।
तो हाई हो जाता है, ठीक है। उसके बाद जैसे ही ल्यूटियल फेज, अगर हमारा एक फर्टिलाइज्ड है तो कॉर्पस ल्यूटियम, देखिए यही कॉर्पस ल्यूटियम का स्ट्रक्चर है, कॉर्पस ल्यूटियम बड़ा होता जाएगा। अगर एक हमारा फर्टिलाइज नहीं है तो कॉर्पस ल्यूटियम डिजनरेट होने लगा, इसका इंडोमेट्रियम लाइनिंग, फिर यहाँ से धीरे धीरे फिर ट्वेंटी एट डेज़ के अंदर ही हमारा Mensuration फ्लो हो जाएगा, ठीक है। I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा। So thanks for watching and don't forget to like, subscribe and share.